अब यह आपका पेज खुरकर आया होगा जो लॉगिन और अजिस्टरेशिन के लिए जो मैंने आपको बताया था यह वाला लिख रहा होगा आप समय को यह वाला पेज इसकी पोले में देखे जब है जो है प्लिक्ता होगा नीचे साइड पोले में है प्लिक का हुगा थीक है इसमें कुछ important points किया है important points to know थीक है इसमें आपको मैं कुछ-कुछ बात पे चूड रही होगी तो मैं आपको बताते हूँ ठीक है location accuracy सबसे पहले आपका है location accuracy इसमें जैसे मैंने आप सभी को बताया था कि GPS, इंटरेट और कमपास आपके मुबाइल में हुनेशा on रहना चाहिए अगर आप मुबाइल आपकी करने के लिजा रहे हैं तो आपका GPS और इंटरेट हमेशा on रहना चाहिए कमपास आप इसी मुबाइल में नी होता है, इसी लिज़रूरी नी होता है ठीक है? GPS पर इंटरेट बहुत ज़रूरी होता है अब इसमें वही आता है का point, line, polygon । ठीक है? Point आपको point के लिए होता है, line, road के लिए होता है से कम होना चाहिए है अपकी lifelong accuracy ठीक है? तो कम से कम 3 मिटर और जादा से जादा 10 मिटर 8, 7, 6 यह सब सही होता है accuracy ठीक है? तो कम से कम 3 कर आता है तो गुल accuracy बहुत अच्छी माली आती है फिर आपना आपको capture position जैसा की पहले बताया चाहिए कि capture position में आपको capture accuracy कर रही है ठीक है 3 मिटर और आप यह capture कर लेंगे फिर आपको आपने टेक photo टेक photo में आप दो साइट से photo ले लेंगे फिर आता है available free memory RAM आपके फोल में RAM किती होनी चाहिए आपके फोल में कम से कम 200 MP RAM फ्री होनी चाहिए ठीक है यह 200 MP लिखते है राग आपको 200 MP RAM accuracy 3 होनी चाहिए ठीक है उसकी एक बार बता है compass accuracy आपकी compass accuracy अच्छी होनी चाहिए compass चलना चाहिए ठीक है फिर आपका बही आपका टेक 2 photos आपकी तो photo बान होनी चाहिए फिर photo size आता है आपकी photo size कम से कम 1 MP होनी चाहिए कम से कम 1 MP अच्छी photo फिर अपके लिखते है ठीक है उसकी बाता आपको चुगा है ठीक है सबसे का लिख नोगों आपका registration भी था इस पे बई है कि GPS, Internet और compass आपका होना चाहिए अगर आप GPS, Internet और compass चाहिए और आपको अच्छी होनी चाहिए